हेलो फ्रेंड्स, मैं akanksha G.k with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ सुनने वाले हैं। ये बहुत सारे पदों पे, करीब 8000 पदों पे vacancy निकली है PRT, tgt और PGT में। तो आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे, इसका एग्ज़ाम कब है, क्या-क्या सिलेबस है और किसके क्वेश्चन जो हैं किसके सब्जेक्ट के आने हैं, ये हम आज इसके बारे में पढ़ेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जब हम इसके आगे के बुक्स वगैरह के बारे में पढ़ें, इसके आगे के G.k पढ़ें, तो आपके लिए नोटिफिकेशन मिलता रहे। इसी तरह फ्रेंड्स, जो भी vacancy आती है नई और जो भी करंट अफेयर्स में जो भी कोई घटना घटित होती है और, और जो भी एग्ज़ाम चल रहा होता है, तो मैं उसकी तैयारी आपको कराती हूँ। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स क्या है आगे। देखिए फ्रेंड, ये vacancy निकली है। Candidates are requested to go through these instruction carefully, general instruction for candidate. देखिए ये जो एग्ज़ाम होना है, ये ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट जो होना है 2019 में, ये जो एक सौ सैंतीस army पब्लिक स्कूल हैं इंडिया में, उनके लिए होना है। और ये जो स्कूल है वो C B S E affiliated है और इसके लिए approximately 8000 teachers on the rolls of these school, इनमें कम से कम 8000 जो टीचर की vacancy है वो खाली हैं, तो इसके लिए उनको जो है टीचर की भर्ती करना है। The exact number of vacancies available in the respective school will be announced by the school management while advertising for holding interviews of teaching skills. देखिए जो भी जो 8000 टीचर्स की भर्ती होनी है, उनका एक एग्ज़ाम होगा, फिर इंटरव्यू कंडक्ट कराएँगे, उसके बाद जो भी स्किल्स वगैरह है उनको देखा जाएगा और उसके बाद ये भर्ती प्रक्रिया पूरी होगी। और जल्द से जल्द इनको, क्योंकि बहुत सारे पद रिक्त हैं, तो ये जल्द से जल्द ये प्रोसेस कराएँगे। और जो वैकेंसीज़ हैं वो रेगुलर भी रेगुलर बेस पर रहेंगी, जो कि जैसे कि सेंट्रल की vacancy होती है उसी तरह से ये vacancy रहेंगी। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, तो सिलेक्शन प्रोसीजर 3 स्टेज का रहेगा। सबसे पहले स्क्रीनिंग एग्ज़ाम होगा, जो कि ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, और ये जो होगा 19 और 20 अक्टूबर 2019 को होगा, जो भी vacancy आ रही है उनके लिए। और, और ये जो एजेंसी, ये एक एजेंसी के द्वारा कराया जा रहा है। तो आप इतना याद रखिए कि उन्नीस और बीस, उन्नीस और बीस अक्टूबर को ये होगा और ऑनलाइन स्क्रीन स्कोर, स्कोरिंग टेस्ट होगा, स्क्रीनिंग टेस्ट होगा। इसके बाद आपको क्या होगा, एक कार्ड मिल जाएगा, एक स्कोर कार्ड मिल जाएगा जो लोग क्वालिफाई होंगे। देखो, those who qualify in this stage will be given a score card. तो जो लोग भी क्वालिफाई होंगे उनको एक स्कोर कार्ड मिल जाएगा, जिसके जो कि वैलिड रहेगा और आप इसको आगे किसी भी टीचिंग जॉब के लिए जो कि सेंट्रल का रहेगा, army का, आप वहाँ पे इसको जाके अपना कोचिंग जो टीचिंग सिर्फ ले सकते हैं। Any C B S E affiliated, किसी भी C B S E affiliated school में आप इसको एटलीस्ट वन ईयर के लिए कम से कम आप इस स्कोर कार्ड से वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। A score card will make candidate eligible to appear for the remaining stages of the selection selection process in addition to fresh condition candidates. देखिए फ्रेंड्स, यही बता रहे हैं कि आपका जो एग्ज़ाम होगा और अगर आप वहाँ पे क्वालिफाई हो जाते हैं तो आपको एक किसी भी स्कूल में जो सी बी एस ई से होगा आप वहाँ पे एक कम से कम एक साल के लिए वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। इसके बाद दूसरा जो फेजेस आता है वो आपका स्क्रीन टेस्ट इंटरव्यू आता है, जो कि the respective school से अनाउंस द vacancies. जब भी कोई भी स्कूल रहेगा जहाँ पे जो पोस्ट है वेकेंट हैं तो वो लोग अपना न्यूज़पेपर में एक ऐड दे देंगे और स्कूल की वेबसाइट पे नोटिस बोर्ड पे लगा देंगे। तो उसके बाद अलग-अलग जो भी जो उनके पास को कार्ड मिल गया है, स्कोर कार्ड मिल गया है, तो वो इंटरव्यू के लिए उनको बुलाया जाएगा। They may be held as per discretion of the local management. तो आप वहाँ पे अपनी न्यूज़ देख के अपना, आपके पास अगर क्वालिफाई का स्कोर कार्ड होगा तो आप वहाँ पे जा सकते हैं। जो थर्ड प्रोसीजर होगी evolution of teaching skills and computer proficiency. तीसरे जो इंटर वो स्टेज होगा उसमें आपका देखा जाएगा टीचिंग स्किल्स कैसा है, आपकी कौशल कौशलता कैसी है पढ़ाने में, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी कैसी है, जो भी अलग-अलग लैंग्वेज के लिए होगा, जिसमें आपका फिफ्टीन मार्क्स का ऐसे होगा और जिसमें आपकी टीचिंग स्किल देखी जाएगी, लैंग्वेजेस टीचर देखी जाएगी, रिटर्न टेस्ट टाइप का ये आपका होगा। और जो भी ये तीनों स्टेजेस होंगी वो स्कूल जो पूरा एडमिनिस्ट्रेशन हो बोर्ड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा होगा। Appointment will be made as per C B S E और जो अपॉइंटमेंट होगा वो C B S E rule के अकॉर्डिंग ही होगा। जो ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट होगा उसमें क्या-क्या पूछा जाएगा और इनकी टीचर्स की क्वालिफिकेशन क्या है वो हम देखते हैं। देखिए नाइनटीन एंड ट्वेंटी अक्टूबर को आपका ये ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट होगा। The general guidance given is suspending, अभी जो आपको नीचे बताती हूँ उसको आपको फॉलो करना पड़ेगा। देखिए कैटेगरी ऑफ टीचर्स कैसी है, तो the exam will be held for PGT, TGT and PRT. PGT मतलब होता है पोस्ट ग्रेजुएशन, tgt मतलब ग्रेजुएशन और PRT मतलब भी ग्रेजुएशन, ठीक है। For all subject list plate list जो भी यहाँ पे दी गई है। तो देखिए सबसे पहले हम देखते हैं pgt के लिए, मतलब पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए ये प्री ग्रेजुएशन हो, हो जाएगा जो नीचे वाला है PRT, और ये tgt जो हो जाएगा ग्रेजुएशन हो जाएगा, और PGT पास्ट पोस्ट ग्रेजुएशन हो जाएगा। तो pgt में पोस्ट ग्रेजुएशन मांगा, इसमें आपको कम से कम फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए और बीएड कंपलसरी है। और यहाँ पे भी आपको जो लाना है मिनिमम क्वालिफिकेशन में आपको फिफ्टी परसेंट होना चाहिए और लाना रहेगा वो भी आपका फिफ्टी, बीएड में भी आपका फिफ्टी परसेंट, मतलब आपका पीजी में भी फिफ्टी परसेंट होना चाहिए और बीडी बीएड में भी फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। इसके बाद tgt जो ग्रेजुएशन बेस्ड है उसके लिए क्या है, उसमें भी आपका फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, बीएड मांगा है और बीएड में भी फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। ऐसा ही PRT के लिए ग्रेजुएशन मांगा है फिफ्टी मार्क्स और बीएड या टू डी एड टाइप का जो टू ईयर का डिप्लोमा होता है वो मांगा है। तो आप आप post graduation with less than fifty percent marks in graduation but more than fifty percent marks in post. देखो ये बोल रहे हैं कि अगर आपके पोस्ट ग्रेजुएशन में फिफ्टी मार्क्स से कम है बट ग्रेजुएशन में अगर आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स से कम है लेकिन आपका पोस्ट ग्रेजुएशन में फिफ्टी मार्क्स से ज़्यादा है तो आप इसमें एलिजिबल रहेंगे। अब ये army पब्लिक स्कूल की जो डिटेल दी गई है, जो फ्रेश कैंडिडेट्स रहेंगे, एज कैसे रहेगी वह फर्स्ट अप्रैल से मानी जाएगी और चालीस ईयर से चालीस साल से जो लोग कम रहेंगे TGT P R P G R T के लिए तो उनको वैलिड किया जाएगा। तो जो उनतीस से ज़्यादा हों और P T G T P R T में और छत्तीस से जो कम हो वे इसके लिए अलाउ कर सकते हैं। अगर और जिनके पास कम से कम पाँच साल का एक्सपीरियंस हो, ये भी उन्होंने मांगा है। Experienced candidates those with more than five years teaching experience in the last ten years. अच्छा, जो जिनके पास फाइव इयर्स से ज़्यादा का टीचिंग एक्सपीरियंस होगा उनके लिए उस फिफ्टी सेवन से भी फिफ्टी सेवन तक एज जो है दी गई है। और जो फ्रेंड्स जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स रहेंगे, आपका photograph, signature, proof date of birth का जो प्रूफ आईडी रहेगा, एकेडमिक क्वालिफिकेशंस के सर्टिफिकेट, ये सब रहेगा। और इसके आप ईमेल के द्वारा आप ये फॉर्म ऑनलाइन के द्वारा आप ये फॉर्म भर सकते हैं। फिर आपका एग्ज़ाम सेंटर, जब आप फॉर्म भरेंगे तो पूरा रजिस्ट्रेशन पोर्टल पे जितने भी एग्ज़ाम सेंटर हैं वो आपके लिए अवेलेबल हो जाएंगे। और फिर जैसे ही आपका फॉर्म भरेंगे तो आपका एडमिट कार्ड भी जो है, एडमिट कार्ड इशू हो जाएगा। एडमिट कार्ड भी ऑनलाइन ही आपको मिलेगा, जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। और जो रिज़ल्ट है वो आपका तीस दिन के अंदर अंदर आ जाएगा। जो अगर the score card of successful candidate will be available on the registration portal after the exam which the candidate may download and laminate. जैसे ही आपका जो आपको अगर आप क्वालिफाई होते तो आपको स्कोर कार्ड मिल जाता है, आप उसको ले लीजिएगा और उसको आप लेमिनेट करवा दीजिएगा। इसका रजिस्ट्रेशन की जो डेट है वो एक सितंबर से बाईस सितंबर तक है और एडमिट कार्ड आपके आएंगे आपके चार अक्टूबर से आएंगे और एग्ज़ाम उन्नीस और बीस अक्टूबर को होगा और रिजल्ट आएगा आपका तीस अक्टूबर का। तो ये उन्होंने आपकी ये टाइमलाइन दी है। देखिए आप pgt में क्या क्या आना है वो देख लीजिएगा। pgt के सिलेबस में क्या आना है, general awareness, mental ability, English comprehension, educational concept and methodology. इसका मार्क्स जो रहेगा इसका नाइन्टी मार्क्स का रहेगा और एग्ज़ाम का जो टाइम है वो वन एट्टी मिनट का रहेगा। और for TGT papers of subject and social science subject there will be portion of question pertaining to parallel subject for, देखिए अगर आप साइंस सब्जेक्ट के हैं तो आपका वहीं उसी का सब्जेक्ट आएगा, लेकिन अगर आप मैथ बैकग्राउंड के हैं तो आपके physics paper will be twenty percent question of chemistry and वाले तो साइंस बैकग्राउंड के पेपर लेंगे। Similarly TGT history paper will have twenty percent question of, जैसे कि आपका tgt है तो जिसमें twenty percent question geography political science के रहेंगे। तो याद रखिएगा pgt का जो रहेगा एक पेपर रहेगा general awareness, mental ability, English, ये सभी दोनों pgt PRT के लिए सेम रहेगा। और पार्ट बी में जो स्पेशलिटी रहेगी आपकी सब्जेक्ट की वो रहेगी। ये मार्क मैक्सिमम मार्क्स इसका नब्बे रहेगा और एक सौ अस्सी मिनट आपको टाइम मिलेगा। और PRT में जो रहेगा, PRT में आपका केवल यही पेपर होना है। PGT, TGT ग्रेजुएशन और पीजी बेस है तो ये आपका इसमें आपका सब्जेक्ट जो आपका स्पेसिफिक लिया होगा आपने ग्रेजुएशन में उसके लिए रहेगा और PRT में आपके लिए स्पेसिफिक सब्जेक्ट नहीं रहेगा। ये नॉर्मल जो आपका पेपर होता है G.k आएगा, उसमें आपकी रीजनिंग आएगी, इंग्लिश आएगा और जो भी शिक्षण से संबंधित जो तथ्य रहते हैं वो आएगा आपका मनोविज्ञान। PGT के TGT candidates who fall in part B pass part A में ऑप्ट टू एक S score card for PRT। तो आपके लिए अगर uh, जो आप अगर उसमें पार्ट बी के लिए फेल हो जाते हैं तो आपको एक स्कोर कार्ड PRT के लिए मिल जाता है। जो PRT जो सबसे लो है, जो ग्रेजुएशन से भी लो के लिए होता है। स्कोर्स will be normalise और स्कोर जो रहेंगे वो हंड्रेड नंबर से नॉर्मलाइज रहेंगे और जिसमें negative marking one five four marks पे कट जाएगी आपकी। टू क्वालिफाई द कैंडिडेट, जो जो क्वालिफाई कैंडिडेट होंगे उनको कम से कम पचास प्रतिशत स्कोर लाना ज़रूरी रहेगा। एग्ज़ाम की जो फ़ीस है वो आपकी पाँच सौ रुपये रहेगी और इस रजिस्ट्रेशन पोर्टल पे जाके आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी आपका पूरा डिटेल जो कि मैंने इस vacancy के बारे में आपको पूरा बता दिया है। आप भी अगर इसमें भर्ती आपका अगर बी एड डी एड है तो आप भर सकते हैं। मध्य प्रदेश का कोई है जो इसमें लेना चाहता है पार्ट, वो भी इसमें पार्ट ले सकता है, इस ये इस एग्ज़ाम को दे सकता है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जब हम इसके आने वाले सिलेबस की तैयारी करें तो आपके पास नोटिफिकेशन आता रहे। वीडियो को शेयर कीजिएगा जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस भर्ती के बारे में खबर पहुंच सके। Okay friends, thank you.